नमस्कार, मैं हूं Dr. Annapurna Singh और इस वीडियो में मैं बात करूंगी कि Rajasthan state pollution control board में Junior Environmental Engineer की जो रिक्रूटमेंट होने वाली है उसके लिए उनके उसके syllabus को प्रिपेयर करने के लिए कौन-कौन सी बुक्स की जरूरत पड़ेगी। रिक्रूटमेंट के बारे में एक ट्वीट किया गया था कि रिक्रूटमेंट जल्दी होने वाली है, पर उसका नोटिफिकेशन अभी तक नहीं आया है, आने वाला है। पर syllabus, क्योंकि पिछली बार एग्जाम हुआ था तो syllabus रिलीज हुआ था, उस syllabus के बेसिस पे कौन से बुक्स जरूरी होंगे ये मैं आपको बता रही हूँ। जूनियर साइंटिफिक ऑफिसर का भी वीडियो मैंने एक बता, बनाया था इसी तरह से, और वो वीडियो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। पर अभी हम Junior Environmental Engineer की पोजीशन की बात करेंगे। पर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो environmental science से जुड़े सभी जॉब अपडेट्स के लिए और सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए और environmental science के फ्री शॉर्ट और लॉन्ग वीडियोस के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और रेगुलर देखते रहें। और अगर ये वीडियो पसंद आता है तो गुरुदक्षिणा के तौर पे कम से कम तीन दोस्तों को ये वीडियो जरूर शेयर करें और कोई फीस नहीं भरनी, ये चैनल बिल्कुल मुफ्त है। तो जो Junior Environmental Engineer का syllabus है उसका दो पार्ट है। पार्ट ए जिसमें कि एनवायरमेंटल जनरल नॉलेज होगा, एक सौ बीस सवा-, सवाल होंगे और हर सवाल तीन नंबर का होगा। टॉपिक है नेशनल एंड इंटरनेशनल इवेंट्स और इसके डिटेल्स लिए गए हैं। Common understanding of environmental processes, NGT that is National Green Tribunal Act, pollution indices etcetera. और इसके लिए आपको बुक्स क्या क्या रेफर करना है, my video on important environmental dates remember. तो मैंने हाल ही में एक वीडियो बनाया था जिसका नाम था important environmental dates to remember. तो जितनी भी तिथियां होती हैं पर्यावरण से जुड़ी हुई, चाहे वो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे हो, अर्थ डे हो, ओजोन डे हो, फॉरेस्ट्री डे हो, उन सब के बारे में ये वीडियो है। और जो भी डेट्स मैंने ली हैं वो यूनाइटेड नेशंस की वेबसाइट से डायरेक्टली ली हैं, तो इसमें कुछ भी गलती होने की कोई संभावना नहीं है। तो किसी बुक को रेफर करने की जगह अगर आप ये वीडियो रेफर करेंगे तो आपके लिए ज्यादा हितकारी होगा। इसके अलावा मेरे शॉर्ट वीडियोस हैं, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट पर हैं, environmental laws पे हैं, हर चीज पे मैंने environmental science के हर टॉपिक पे शॉर्ट वीडियोस बनाए हैं। और वो शॉर्ट वीडियोस आप या तो शॉर्ट्स में जाके देख सकते हैं या फिर उन्हीं शॉर्ट वीडियोस को आप environmental science in a nutshell इस playlist में जाके भी देख सकते हैं। इसके अलावा आप किताब ले सकते हैं environmental chemistry by Anil Kumar Dey and Arnab Kumar Dey, ये किताब ले सकते हैं। पर जब एनवायरमेंटल डेट्स की बात आएगी तो आप मेरे वीडियो को ही रेफर कीजिएगा क्योंकि यहाँ की जो इन्फॉर्मेशन है वो डायरेक्टली यूएन की वेबसाइट से ली गई है। ठीक है, वाटर, वेस्ट वाटर या इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर इंजीनियरिंग, इसमें क्या डिटेल्स हैं इस टॉपिक में। Unit processes slash operations related to water and waste water treatment, namely equalization, coagulation, flocculation, settling, filtration, disinfection, aeration, adsorption, etcetera. Physical, chemical and biological characteristics of water and sewage, activated sludge process and its modifications, treatment ponds and aerated, aerated lagoons, trickling filters, rotating biological contactors, sequencing batch reactor and membrane batch reactor, anaerobic digestion, anaerobic filter and UASB, that is upflow aerobic anaerobic sludge blanket, फिर nitrification and denitrification, characteristics and treatment of waste from textile, tannery, dairy, distillery and cement industry. तो ये सारे डिटेल्स हैं इस टॉपिक में और इसके लिए बुक्स आपको रेफर करनी है। Sewage disposal and air pollution engineering by Santosh Kumar Garg, बहुत ही अच्छी किताब है। Air pollution and waste water treatment से जुड़ी हुई सारे टॉपिक्स इसमें इंक्लूडेड होते हैं और ये किताब बहुत ही अच्छी है, बहुत ही ऑथेंटिक है, जरूर खरीदें। किसी भी तरह की कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन अगर आप कर रहे हैं environmental science के फील्ड में तो ये किताब आपके पास जरूर होनी चाहिए। इसके अलावा जब वाटर मतलब ये वाटर का मतलब होता है वाटर या रॉ वाटर या drinking वाटर, तब वाटर लिखा जाता है, तो उसके लिए water supply engineering by, engineering by Santosh Kumar Garg, same author है, उन्होंने ये किताब भी लिखी है और ये भी बहुत अच्छी किताब है, इसको भी आप रेफर करें। और ये किताब आपको पूरी नहीं पढ़नी है, इसमें से जो टॉपिक्स आपके इस syllabus में होंगे सिर्फ वही पढ़ना है, ठीक है। कोई भी किताब को पूरा नहीं चढ़ा जाता है। इस लेवल पे एमएससी या अगर आप पास कर चुके हैं तो जो आपका एग्जाम का syllabus है उसके जो टॉपिक्स उस किताब में है, जो किताब मैं आपको बता रही हूँ, उतना ही पढ़ना होता है, पूरी किताब मत चाटने लगेगा, ठीक है। इसके अलावा टॉपिक है एयर एंड नॉइज पोल्यूशन, तो उसका डिटेल है sources of air pollution, properties of air pollution, properties of air pollutants, meteorological factors influencing, influencing dispersion of air pollutants, Gaussian plume model for dispersion of air pollutants and its applications, effects on human health, control technology for particulate and gaseous pollutants from industries, air pollution due to automobiles and emission control, basics of noise pollution, measurement and management of noise. और है permissible noise level in different zones, effects of noise on human beings, ambient air quality standards and air quality index. और इसके लिए आपको क्या रेफर करना है, my short videos related to air pollution and air pollution control devices. और मैं यहाँ लिखना भूल गई हूँ, मैं short and long lectures also, मैंने पूरा लेक्चर सीरीज बनाया था एयर पोल्यूशन कंट्रोल डिवाइसेस के ऊपर कि वो कौन से डिवाइसेस होते हैं, कहाँ काम करते हैं, कैसे काम करते हैं, आसान भाषा में इंग्लिश और हिंदी दोनों में मैंने समझाया हुआ है। उन वीडियोस का लिंक भी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी ताकि आप सब कुछ आराम से पढ़ लें। एग्जाम की डेट और एग्जाम का डिटेल आने से पहले आप तैयारी में लग जाइए और मेरे वीडियोस देख लीजिए ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, क्योंकि एक बार आप एक वीडियो देख लेंगे आराम से, दस पंद्रह बीस मिनट से ज्यादा का कोई वीडियो नहीं होता है, और आप देख लीजिएगा, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, फिर आप कोई किताब पढ़ लीजिए, ठीक है। इसके अलावा environmental chemistry by Anil Kumar Dey and Arnab Kumar Dey, उसमें नॉइज से जुड़ा हुआ काफी कुछ डिटेल्स है और एयर पोल्यूशन के बारे में भी उसमें डिटेल्स मेंशन है, तो वो भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा sewage disposal and air pollution engineering by Santosh Kumar Garg, ये तो मैं हमेशा रिकमेंड करूंगी, बहुत ही अच्छी किताब है। जो टॉपिक आपको कहीं ना मिले वो भी यहाँ मिल जाएगा, ठीक है।
अगला टॉपिक है environmental impact assessment slash environmental legislation in India. ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आता है हमेशा ही। The basic concept of environmental impact assessment, ठीक है, environmental impact statement and environmental management plan, prediction and assessment of impacts on air, water, biota, noise, cultural and socio-economic environment, rapid and comprehensive environmental impact assessment, Environmental Protection Act 1986, its amendments and various rules, notifications made therein, Water Prevention and Control of Pollution Act 1974 and Air Prevention and Control of Pollution Act 1981. यहाँ ध्यान रहे, कभी-कभी एग्जाम में पूछते हैं वाटर एक्ट 1974 या एयर एक्ट 1974, उसका मतलब ही होता है Water Prevention and Control of Pollution Act 1974 या Air Prevention and Control of Pollution Act 1981, ठीक है। तो शॉर्ट में लिख देते हैं कभी एग्जाम में, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। इसके लिए क्या रेफर करना है, मेरे वीडियोस और लेक्चर्स EIA के ऊपर। EIA के ऊपर मैंने डिटेल 3-4 लेक्चर बनाए थे और उसमें EIA की हर डिटेल है, बहुत ही आसान भाषा में मैंने समझाया है, तो उसको देख लीजिएगा। पर उस सबसे पहले मैंने EIA के ऊपर एक वर्कशॉप किया था इंडिया में, इंडिया की एक यूनिवर्सिटी में, और उस वर्कशॉप का वीडियो मैंने बनाया था। वो वीडियो इसी लिंक, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा। पहले उस वर्कशॉप को पूरा देखिए, वो आधे घंटे का होगा वो वीडियो, और उसको देखने के बाद आपका EIA का बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। उसको अगर कोई 10 साल का बच्चा भी देख ले तो वो भी समझ जाए कि EIA क्या है। तो पहले आप उसको देखें, जो वर्कशॉप का लिंक मैं दूँगी आपको, और उसके बाद आप जो भी देखना चाहें वो आप देख सकते हैं, जो और मेरे लेक्चर्स हैं या वीडियोस हैं वो आप देख सकते हैं। इसके अलावा मैंने शॉर्ट वीडियोस बनाया था एनवायरमेंटल मैनेजमेंट प्लान पर या एनवायरमेंटल इंपैक्ट स्टेटमेंट पर और environmental laws पर भी। तो शॉर्ट वीडियोस तो जल्दी जल्दी दो दो, एक एक दो दो मिनट के हैं, वो आप देख सकते हैं। और वो शॉर्ट वीडियोस भी मेरे playlist environmental sciences in a nutshell में है, तो उनका, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इसलिए मैं कहती हूँ मेरे वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि जो मैंने टेक्स्ट लिखा है उससे ज्यादा इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता रही हूँ। इसके अलावा आप किताब ले सकते हैं environmental chemistry by Anil Kumar Dey and Arnab Kumar Dey, और उसमें लॉज के बारे में थोड़ा सा बताया गया है। और साथ में आप एक वो बुक जो मैंने आपको पहले बताया, sewage disposal and air pollution engineering by Santosh Kumar Garg, उसमें भी EIA के बारे में काफी कुछ है, लॉज के बारे में भी थोड़ा बहुत है, तो उसको ले लीजिएगा, ठीक है। अब आया आखिरी topic, municipal solid biomedical e waste, plastic waste and hazardous solid waste. इसके डिटेल्स क्या हैं? Problems associated with solid waste, that is municipal biomedical hazardous e waste, plastic waste etcetera, its generation, classification, characterization, analysis, on-site collection and handling, storage, transport and processing of solid waste, recovery of resources, conversion products and energy generation from solid waste, hazardous waste definition, risk associate, associated with hazardous waste and its assessment, waste minimalization, priorities in hazardous waste management, hazardous waste treatment. तो ये डिटेल है इस टॉपिक का, और इसके लिए आपको क्या रेफर करना है, My short videos on laws related to solid waste. तो क्योंकि सॉलिड वेस्ट के ऊपर पहले एक एग्जाम हुआ था, जो एग्जाम था बीपीएससी के थ्रू था, Bihar assistant public sanitary and waste management officer का एग्जाम, तो उन बच्चों के लिए मैंने कुछ शॉर्ट वीडियोस बनाए थे, तो वो मेरे, अ, playlist again environmental sciences, science in a nutshell यहाँ लिखा हुआ है, उसमें है, उनको आप जरूर देखिए, ठीक है। इसके अलावा जीआईएस के ऊपर मेरा एक वीडियो है, solid, uh, applications of GIS in solid waste management, वो वीडियो भी आप देखिए, उससे आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, मैनेजमेंट कैसे किया जाता है। इसके अलावा मेरा जो playlist मैंने अभी बताया, BPSC assistant public sanitary and waste management officer exam, ये पूरी एक playlist है जिसमें कि प्रैक्टिस टेस्ट है, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पर प्रैक्टिस टेस्ट है, बायोमेडिकल वेस्ट पर है, ई वेस्ट पर है, EIA के ऊपर प्रैक्टिस टेस्ट, प्रैक्टिस टेस्ट है, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट के ऊपर मेरा प्रैक्टिस टेस्ट है। तो वो सारे प्रैक्टिस टेस्ट इस playlist में मिलेंगे <clears throat> क्योंकि ये जो syllabus है ये काफी मिलता जुलता है BPSC assistant public sanitary and waste management officer exam के syllabus से। तो इसका जो playlist है वो आप जरूर देखिए, उसमें जो, उसमें जो प्रैक्टिस टेस्ट दिए गए हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं उसमें, वो आप तैयार कर लीजिए, उससे इस एग्जाम में आपको बहुत फायदा होगा। इसके अलावा पार्ट बी है इसी एग्जाम में, जो पिछली बार syllabus आया था उसके हिसाब से junior environmental engineer part B, मैंने स्पेलिंग गलत लिखी है, part B having 30 questions each carrying 3 marks, general knowledge with special reference to history, art, culture, tradition, literature, heritage and geography of Rajasthan, mathematics, reasoning and current affairs. तो इसके लिए आप कोई भी अच्छी किताब जिसमें जनरल नॉलेज हो, राजस्थान के बारे में भी थोड़ा बहुत हो, और मैथमेटिक्स और रीजनिंग हो, वो आप रेफर कर सकते हैं। मैक्सिमम क्वेश्चंस इसमें मैथमेटिक्स और रीजनिंग और जनरल नॉलेज से आएंगे। राजस्थान से रिलेटेड एक ही दो क्वेश्चन आते हैं, तो इसलिए अगर आप राजस्थान स्टेट से नहीं है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आपका मैथमेटिक्स और रीजनिंग स्ट्रांग है तो आप ये काम कर सकते हैं। तो जो भी मुझे बताना था मैंने आपको बहुत अच्छे से बता दिया। किताबें आपको 3 लेनी है, sewage disposal and air pollution engineering by S K Garg जरूर ले लीजिए। इसके अलावा water supply engineering by S K Garg, और इसके अलावा environmental chemistry by Anil Kumar Dey and Arnab Kumar Dey, ये आपको लेना है। और जो वीडियोस आपको मेरे चैनल पर देखने हैं उनका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वो आप प्लीज जरूर देख लीजिए क्योंकि वो आपको काम आएंगे। उसमें कुछ environmental science के लेक्चर्स हैं, कुछ शॉर्ट वीडियोस हैं और कुछ प्रैक्टिस टेस्ट्स हैं। और इसके अलावा मेरी एक playlist है टेस्ट योर नॉलेज सीरीज, वो भी यूजफुल होगा। तो आप रोज अगर आप आधा घंटा भी टाइम निकालते हैं इस एग्जाम के लिए और सिर्फ मेरे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है उसको पढ़ते हैं तो आपकी 33% मतलब 1/3 तैयारी हो जाएगी। 100% तैयारी कराने का जिम्मा तो भगवान ही ले सकते हैं, पर 33% तैयारी कराने का जिम्मा मैं लेती हूँ, बाकी आप अलग-अलग सोर्सेज से पढ़ते रहें। 33% तैयारी आपके सिर्फ मेरे playlist को देख के होगी, बाकी किताब जो मैं आपको रेफर कर रही हूँ वो सारा करेंगे तो आपकी 100% तैयारी हो जाएगी, ठीक है। All the best for the exam. Jai Hind, Jai Bharat. Please check out the description box, and if you like this video, share it with at least 3 friends or WhatsApp groups as Guru Dakshina. Keep watching my channel.